Hi students, good morning, good morning to all of you. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो हम लोगों ने Preposition का सेशन शुरू कर चुके हैं और Preposition में आप लोग अगर अभी नहीं देखे हैं तो ऑलरेडी मैं दो वीडियो दे चुका हूं। अगर आप वो नहीं देखे तो पहले उसे देखिए, प्ले लिस्ट में आपका पड़ा हुआ है। अगर वो नहीं देखे तो पहले उसे देखिए, फिर आप इस वीडियो पर देखिएगा। ये है ऑन का प्रयोग। ऑन का प्रयोग जो है बहुत ही खास होती है Preposition में, हर एक प्रयोग ही खास होती है Preposition में, जो हर चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम लोग ऑन का प्रयोग का यूज देखेंगे कि ऑन का यूज हम लोग कहाँ कहाँ करते हैं। देखिए ऑन का यूज हम लोग इससे पहले दो चीज़ हम लोग देख चुके हैं। ऑन का इससे पहले एट का प्रयोग देख चुके हैं और इन का प्रयोग। इन का प्रयोग हम लोग देखे थे कि ब्रॉडर व्यू में करते हैं, और दूसरा एट का प्रयोग, एट का प्रयोग हम लोग देखें एग्जैक्ट लोकेशन के साथ करते हैं, है ना। अब देखिए ऑन का प्रयोग कहाँ करते हैं, तो ऑन का जो प्रयोग होता है आपका किसी भी डेट या फिर डेज में यूज करते हैं। किस में करते हैं? तो ऑन का जो यूजेज होता है वो किसका साथ होता है, या तो आप डेट्स के साथ यूज कर लीजिए, dates and days, dates and days में यूज करते हैं। डेट्स एंड डेज में हम लोग किसका क्या करते हैं, यूजेस करते हैं, है ना। तो पहले जैसे इसका अगर एग्जांपल देखें तो डेट्स का मतलब क्या होता है, एग्जांपल मान लेते हैं डेट्स के ऑन मंडे बोल सकते हैं, ऑन मंडे, तो ये क्या हुआ, एक डेज हो गया ऑन मंडे। अगर इसी के साथ अगर हम यूज करते हैं डेट्स का, तो ऑन क्या हो जाएगा, ऑन ट्वेंटी थर्ड नवंबर। तो इस तरह हम लोग यूज करते हैं। तो डेट का साथ हम लोग देखिए तो यहाँ पर हम लोग क्या किए, एक किसी भी तारीख किसी भी डेट के साथ यूज करते हैं ऑन का प्रयोग, और किसी भी दिन का साथ यूज करते हैं ऑन का प्रयोग, ठीक है। लेकिन एक चीज़ और याद रखिएगा, दिन के साथ ऑन का प्रयोग करते हैं बट मंथ के साथ इन का प्रयोग करते हैं। तो हमेशा याद रखिएगा कि किसका साथ क्या प्रयोग हो रहा है, ये नहीं कि किसी का साथ भी किस कुछ भी प्रयोग कर दिए। चलिए इसका नेक्स्ट पॉइंट देख लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट में देखिए, इसमें हम इससे पहले हम लोग जानते हैं, देख चुके हैं कि क्या है, क्या देखे थे कि एट का प्रयोग में हम लोगों ने देखा था कि एग्जैक्ट लोकेशन के बारे में पता करते हैं, बट इसमें एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता करेंगे हम लोग, बस उसका आसपास हम लोग बात कर सकते हैं कि हाँ वो कहाँ रहता है, बस उस एग्जैक्ट लोकेशन। जैसे मान लेते हैं हम लोग गुवाहाटी, तो गुवाहाटी के अंदर कहाँ रहते हैं, बामनी मैदान। बामनी मैदान के अंदर कहाँ रह सकता हो, बस एक आसपास का एक लोकेशन, जैसे कि एक बोल सकते हैं एक जगह हो सकता है उस एरिया के अंडर में रहता है, तो उस एरिया के बारे में बोल सकता है कि हाँ, या फिर उस रोड के बारे में बात कर सकते हैं कि वो कौन सा रोड में रहता है, वो वो इस तरह से हम लोग बात करते हैं। जैसे हम लोग देखिए एग्जाम्पल से ज़्यादा समझेंगे इसमें, लेकिन ये है कि काफ़ी हद तक हम लोग समझ जाएंगे कि वो रहता कहाँ, बट एग्जैक्ट लोकेशन नहीं बता सकते। इसमें क्या है, एग्जैक्ट लोकेशन, एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता रहता है। एग्जैक्ट लोकेशन क्या होता है, नहीं पता रहता है। तो पता क्या रहता है, जैसे मान लेते हैं किसी रोड के बारे में बात करता है, जैसे वो उस रोड में रहता है तो ऑन रोड बोल सकता है, ऑन रोड, उस रोड के आसपास रहता है। या फिर वैसे भी बोल सकता है ऑन थर्ड फ्लोर। अब थर्ड फ्लोर के अंदर कितना सारा रूम होगा वो तो नहीं पता हमें, तो बस वो थर्ड फ्लोर का बात कर सकता है, बट वो थर्ड फ्लोर में कौन सा रूम है वो नहीं पता। एग्जैक्ट लोकेशन अगर थर्ड फ्लोर में से मान लेते हैं block number A B C D, अगर वो बात पता चल गया तो एट हो जाएगा, लेकिन एग्जैक्ट नहीं है तो ऑन यूज होगा। समझ पा रहे हैं? चलिए अब थर्ड इसका पॉइंट हम लोग देखते हैं। थर्ड पॉइंट क्या है? थर्ड पॉइंट में देखिए, इससे पहले भी हम देख चुके थे कि इनका जो प्रयोग हम लोग किए थे तो किसी भी एक बंद जगह के बात किए थे, है ना। अगर कोई चीज़ में चारों तरफ से सरफेस से बंद है, चारों तरफ से, अगर इसका अंदर में अगर कुछ सामान रखा है या बॉल रखा है, तो ये जो बास्केट के अंदर जो बॉल है उसका अंदर हम लोग यूज करते थे इन का प्रयोग। बट ऑन का प्रयोग क्या होता है, किसी भी सरफेस का ऊपर होना चाहिए और वो सटा होना चाहिए, उस सरफेस से क्या होना चाहिए, सटा होना चाहिए, तो इसका यूज हो जाएगा ऑन में यूज होगा, ठीक है। तो इस चीज़ पर समझिएगा, लेकिन ये ये चीज़ इन का प्रयोग नीचे में करते हैं और ऑन का प्रयोग क्या होना चाहिए, ऊपर में करते हैं। तो समझ सकते हैं, इस तरह हम लोग करेंगे। तो देखिए हम लोग इसमें देखेंगे क्या देख सकते हैं, ऑन the क्या हो सकता है, on the table, on the table. Table से देखिए ऑन, अगर ऑन the table देखिए, जैसे किसी का बुक, बुक जो है मान लेते हैं टेबल के ऊपर में रखा हुआ, तो टेबल और जो बुक्स का जो क्या होता है दोनों सरफेस सटा हुआ होता है, तो इसीलिए ऑन the table का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इन the table क्यों नहीं इस्तेमाल करते हैं, तो क्योंकि ये टेबल का अंदर रखा जाता है तो इन the table use करते हैं। ऑन the table क्यों किए, क्योंकि उसका ऊपर रखा है। चलिए इसका कुछ एक्सेप्शन भी होता है। एक्सेप्शन का मतलब क्या होता है, अपवाद भी होती है जो ये, ये रूल्स फॉलो नहीं करता है, है ना। तो जिसमें दो तीन चीज़ उसका होते हैं जो हम लोग अभी देखेंगे, जो इसका अपवाद होते हैं, एक्सेप्शन होते हैं। तो एक्सेप्शन में हम लोग देखेंगे व्हीकल के बारे में, गाड़ी के बारे में, ठीक है। व्हीकल में देखिए दो तरह के व्हीकल होते हैं, ठीक है। व्हीकल भी कितना प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। एक होता है लार्ज फ्लोर वाला, एक होता है स्मॉल फ्लोर वाला। तो सिंपल से समझिए, एक बाइक है, बाइक में अगर हम लोग देखेंगे बाइक, अब बाइक क्या होता है, बाइक के ऊपर में सरफेस होता है क्या, नहीं होता। जब बाइक ऊपर नहीं होता तो हम लोग यूज करेंगे ऑन ए बाइक, ठीक है, ऑन ए बाइक। उसके बाद हम लोग क्या यूज कर सकते हैं, बस कर सकते हैं, ऑन ए बाइक यूज कर दिए। उसके बाद अगर हम लोग ट्रेन का बात करें तो ट्रेन में हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑन ए ट्रेन, ठीक है। उसी तरफ इधर एक्सेप्शन क्या हो जाता है, कार के अंदर अगर छोटा जगह है, मतलब ये बड़ा का बात कर रहे थे, ये बड़ा जगह का बात कर रहे थे, और ये छोटा में, तो छोटा के अंदर में हम लोग करेंगे इन ए कार, ठीक है, इन ए कार। तो छोटा जब जगह है तो कार के अंदर का यूज़ कर रहे हैं तो कार में इन करेंगे, और बाइक हो, ट्रेन है, बस है, ये सब के अंदर हम लोग ऑन यूज करेंगे, ऑन अ बस करते हैं, है ना। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे क्या मैं बताना चाह रहा हूँ। तो चलिए आज के लिए हम लोग इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।